हम यदि उस पर आश्रित हैं, हमारा विश्वास यदि प्रवल है, तो शिव क्यों नामी है? कोई कोई कह देता है गुरुजी, हम बड़े दुखी हैं, कोई कह देता है गुरुजी हम बड़े कष्ट में हैं, हम बड़ी तकलीफ में हैं, हमने पहले भी कथा में कहा सुख और दुख दो पलड़ें ये जरूर आई जीवन में अगर आज दुख है तो कल सुख जरूर आएगा एसा नहीं कि जिन्दगी में केबल सुख ही सुख देखा तो दुख का सामना नहीं करना पड़े संसार में अगर जनम लिया है मरत्यों लोक में अगर जनम हुआ है तो सुख और दुख इन दोनों को साधना पड़े अगर संसार में जनम लिया है मृत्यू लोक में अगर आप और हम जनमे हैं तो सुख और दुख को साथ ना पता ये सुख और ये दुख को साथ ना भगवान राम जी के जीवन में भी दुख आया भगवान कृष्ण के जीवन में भी दुख आया संसार में अगर मरत्य लोक में आपका जनम हुआ है मरत्य लोक में अगर आप जनमे हो तो आपको दुख का समना थोड़ा न थोड़ा करना पड़े और कोई महराज अगर आपको मिल जाए और वो कह दे कि मैं तेरी जिन्दगी में दुख नहीं आने दूँगा तो ये व्यर्थ की बात है ये सब व्यर्थ की बात है किसी को हाथ दिखाने से अच्छा है हाथ में एक लोटा जल पकड़ो और संकर के मंदिर जानना चालू करो तो तुमारा दुख अपने आपके हाथ दिखाने से दुख नहीं कटेगा और आपका कट गया हो तो वह बात दूसरी हाथ दिखाने से दुख नहीं कटेगा कोई बता दे कि तुमारे भाग्य रेखा ये प्रबले रोज तुम यूटूब पर फेस्बूप मोबाइल खोलके बेट जाओ में देखू मेरी परव कि रेखा बड़ी परवले मेरा गजकेसरी योग है राजा बनने का पूरा चांस है अब की वार में ही राजा बनकर बेठूंगी अभी की वार में ही राजा बनूंगा तुम कितना भी हाथ दिखा लो कितनी भी रेखाएं देख लो कितना भी भाग्य दिखा लो परंतु समारना पड़ेगा संकर के मंदिर में जाकर जब एक लोटा जल चड़ाओगे अपने आप तुमारा भाग्य समारना पराद दुनिया में किसी की सामर्थता नहीं है कि कोई किसी का भाग्य समार दे अपना भाग्य अपने कर्म का लेख अपने को स्वयम काटना है राम जी का दुख स्वयम राम जी को काटना पड़ा भगवान कृष्ण का दुख भगवान कृष्ण को काटना पड़ा संसार में जरा विचार करिए कि कितना कितना संसार में दुखाया राजा हरिष्चंद्र जी का दुख संसार में अगर जनम लिया है अपने कर्म का भोग अपने को भोगना पड़ेगा तुम चाहे दुनिया के लोगों को कितना भी हाथ दिखाओ तुमारे हाथ दिखाने से तुमारा दुख नहीं कटेगा तुमारा दुख कटेगा तुमारे कर्म करने से तुमारी लगन से मेहनत करने से तुमारा परिश्रम करने से मर्तिव लोक में अगर जनम लिया है तो अपनी मेहनत को चार गुणा बढ़ा दो अपनी मेहनत को चार गुणा बढ़ा अभी तक जितना CA बनने के लिए जो एक्जाम दे रहे थे रिजल्ट पास्त नहीं हो रहा आपकी बार एसी पढ़ाई करूंगा कि चार गुना महनत इंजीनियर बनने के लिए में कर रहा था डॉक्टर बनने के लिए में कर रहा था आई एस आफिसर बनने के लिए में कर रहा था अपनी महनत को चार गुना बढ़ाओ जब अपनी महनत लगन चारगुना बढ़ेगी तो ये निश्चित है कि तुमारी मेहनत के साथ में वो डमरू वाला अपना हाथ पकड़ेगा और तुम्हें आगे बढ़ा कर लेगा आपकी मेहनत आपको अगरण ने लेकर जाए दुनिया का कोई महराज दुनिया का कोई बाबा संसार में जनम ने लिया जो तुमारा दुख काट दे अपने दुख को अपने को काटना है अपना भजन अपने को करना है हमने पहले भी कथा में कहा था अगर हमारे को खासी आई तो हमको खासना पड़ेगा हमको चीक आई तो हमको चीकना पड़ेगा हमारे पेट में दर्द हुआ तो गोली हमको खाना पड़ेगा उसी तरह हमारे जीवन में दुख आया तो कोई दुख नहीं काटेगा हमारा दुख हमें संकर को एक लोटा जल चड़ा-चड़ा कर अपनी मेहनात करकर काटना पड़ेगा अपना दुख अपने को काटना कोई दूसरा नहीं काटने वाल किसी के सामर्थ दहीं कि तुम्हारा दुख को काट दे बस इतना जरूर करना कि मत भुरे करम कर बंदे वर ना पज़ताएगा भगवान की आँखों से तू बच नहीं पाएगा तू बच नहीं पाएगा अरे ओ अज्यानी मत करना ना अपने दुख को अपन को स्वयम काड़ और केसे नहीं कटता घर में बेठे रहोगे ए नांदेड़ वालो मेरी नांदेड़ के सारी जीजियां और सारे मेरे जीजा सारी बेटियां और बेटा मेरी माताएं मेरे भाई सब बोलिएगा घर में बेठे रहोगे हाथ पर हाथ रखे बेठे रहोगे कोई काम नहीं करोगे तो पैसा आजाएगा क्या कोई महराज अपने लाकर का धन तुमको लाकर देगा क्या तुमारे रिष्टेदार तुमको पचास अजार एक रुपे लाकर देगे क्या तुमारे कुटुम भी लाकर देगे क्या नहीं किसी की सामर्थता नहीं कि तुमारा दुख काट सकते अपने को घर से निकलना पड़ेगा अपने को सोयम मेहनत करना पड़ेगा अपनी लगनता अपने को लगाना पड़ेगा और इतना परिशंबू वो कहते ना परिच्छा हाल में तुम गए पेपर देने के लिए और परिच्छा हाल में तुम जाने के बाद में परिच्छा में तुम तुमारी टीचर से पहचान है जो टीचर तुमारी एक्जाम ले रहा है उससे तुमारी पहचान है अब तुम टीचर को देखके मुस्कुरा रहे हो और टीचर क्या कह रहा है लिखो तीचर क्यों बोल रहा है कि लिखो क्योंकि तेरी कौपी में तु लिखेगा कुछ भी लिख पर लिख कैसा भी लिख पर लिख लिखना तुझे पड़ेगा तुझे याद नहीं है तो भी लिख कौपी तो भर, कौपी भरेगा तो टीचर से अगर पैचान है तो तुने अगर कौपी भर दी तो कैसे ना कैसे तुझे नंबर दे ही देगा पर अगर कौपी नहीं भरेगा तु अगर लिखेगा ही नहीं तो टीचर नंबर कहां से देगा बोलो सही है कि गलर जमके तो बोलो जला तुम्हें लिखना पड़ेगा सोयम पीचर से कितनी भी पहचानो इस कुल में कितनी भी लिख दो पर लिखो तो तुम तो नांदेड का हितिहास लिख दो तुम तो लिख दो नांदेड का हितिहास की साथ दिन की कथा में से दो दिन इंद्र दे उताने लिए उसमें क्या दिख करें पर तुम भी गजब हो रहे पूरे नांदड़ वाले समझ रहे थे कि तुम सब अपने अपने घर चले गए पर तुम्हें जैसे सुगंद मिली और तुम बापिस आके इतनी संख्या में लाखों की संख्या में फिर पहुच गए थे गजब प्रणाम एन अंदड़ वालों को प्रणाम आपकी भक्ति को आपके विश्वास को और आपकी शुभक्ति को नमन करता हूं मैं जो आपके भीतरिक शंकर के प्रती जो भक्ति विराज मालें शुभक्ति लिखना पड़ेगा तुमको कौपी भरना पड़ेगी तुमको कुछ भी लिखो पर लिखो और घर के लोग क्या करते हैं आपसे एक बेटे से एक मा एक बेटे से एक बाप क्या करता है कुछ भी कर पर काम कर घर से जा काम कर तो मैं किसी किराने की दुकान पर काम करूँ कपणा की दुकान पर काम करूँ पेट्रोल पंप पर काम करूँ नहीं यहां काम करूँ कि कहां तू कुछ भी कर पर काम कर काम करेगा तो कुस्तों मिलेगा श्युमाहपुरान की कथा करती है परिच्छा हाल में हाथ पर हाथ रखकर मत बेठे रहो कुछ भी लिखो कौपी तो भरो उसी तरह संसार में आये हो तो आने के बाद अपना कर्म करते रहो और इन हातों से दो लोटा जल एक लोटा जल शिवजी को चड़ाते रहो अपना कर्म करते रहो नंबर वो दे ही देगा वो नंबर देने में पिछे नहीं अटता बस अपनी लगन अपनी मेहनत आपको करना परिच्छा हाल में अगर हाथ पर हाथ रखकर बेड़ गया कुछ नहीं लिखा तो नंबर नहीं मिल सकते नंबर नहीं मिल सकते तो तुम पास नहीं हो सकते थोड़ी सी मेहनत तुमारी लिए थोड़ी मेहनत हाथ की बाती कृपा घोले नात की थोड़ी मेनत आपको करना पड़े मेनत आपको अब सोप दिया इस जीवन का सब भार तुमारे है हार तुमारे हातों में और जीत तुमारे हातों एक विश्वास, एक लगन, एक भरोसा आज एक व्यक्ति ने प्रश्न किया अच्छा प्रश्न था प्रश्न में कोई गड़बड़ी नहीं थी गुरु जी भगवान कृष्न अमेरिका में क्यों पेदा नहीं हुए है भगवान कृष्न चीन में क्यों पेदा नहीं हुए है हम उस बेटे से कहना चाते हैं हम उस बेटी से कहना चाते हैं कि तुम्हारा प्रश्न है कि भगवान अमेरिका में क्यों नहीं जन में है भगवान विदेश में क्यों नहीं जन में क्योंकि विदेश में रहने वाले व्यक्ति दिमाग से प्रेम करते हैं और भारत में रहने वाला व्यक्ति दिल से प्रेम करता है इसनि मेरा कृष्न भारत की भूमी पर जनम लेता है कृष्ण अमेरिका में इसलिए नहीं जनवे क्योंकि वहां के लोग दिमाग से प्रेम करते हैं इससे मुझे क्या फाइदा होगा, इससे मुझे क्या लाब होगा, विदेश में रहने वाला व्यक्ति दिमाग से प्रेम करता है, और भारत में रहने वाला व्यक्ति दिल से प्रेम करता है, इसलिए मेरा भगवान भी इस भारत की भूमी पर कभी राम, कभी कुष्ण बन कर ज एक किस नहीं बिदेश में शादी भी तो करते हैं ना हमारे एक बिदेश में एक लड़का बच्चा उसी स्कुल में पढ़ रहा था एक भारत का बच्चा विदेश का बच्चा बोला कि मेरे देश ने कितनी तरक्की करी हमारे यहां शादी इमेल से हो जाती है आज के जमाने में शादी ओनलाइन इमेल से हो जाती है भारत का बच्चा बोला तुमारे देश कितनी भी तरक्की करा हो और तुमारे यहां शादी कितनी भी इमेल से होती हो पर मेरे भारत में तो शादी आज भी फिमेल से होती है तुम्हारा देश कितनी भी उन्नती करा हो, तुम्हारे या साधी वले इमेल से होती हो, पर मेरे देश में भारत में तो साधी, आज भी फिमेल से ही होती है भारत भारत है इक लगन, एक महनत, एक पुरिश्व, विश्वास करो विश्वास एक एक बड़ा सुन्दर सा चरीत्र है एक मुंगा भगत था जिसका नम मुंगा था मुंगा भगत और दक्षिन का रहने वाला था बड़ा सरल था बड़ा सहज बड़ा आज के आडंबर से वो बहुत दूर था बहुत उसका सबसे प्रवल था भगवान चंकर के प्रति विश्वास उसका सबसे प्रवल था भगवान शिव के प्रति भरोसा बहुत दड़ी बहुत शंकर भगवान के शिवलिंग पर जल चड़ाए विना वो पानी नहीं पीता था भगवान शंकर के शिवलिंग का भजन करे बिना इस्मर्ण करने बिना शिव की इस्तूति करे बिना वो कहीं जाता नहीं था शंकर भगवान की अविदल भक्ती में दिन बार धूम बूड़ू पा रहता दिन बार और शंभो शरने पड़ी मांगूं घड़ी देगर दोख काटो शंभो शरने पड़ी मांग घड़ी देगर दोख काटो गया करी ने दर्शान शिव इस्तूति में लगा रहता है भगवान शंकर के गुणगान में लगा रहता है मुंगा भगत शिव भक्ती में लीन रहता है पत्नी बच्चे सब अपने शंकर की भक्ती करते इस्मरण करते और परिवार में अच्छे से रहता है अब हमने आपने अगर कल की कता उनलाइन सुनी होगी तो उसमें कहा था कि शिव परिच्चा बहुत लेटे किस-kis ने सुनी थी कल की कता मोबाइल पर आस्था चेनर वर्सुनित सबने रखवा हमने उसमें कहा था कि शंकर परिच्छा भहुत लेता है बहुत परिच्छा लेता है शंकर भगवान एसे ही अपना नहीं बना लेते हैं शिव के करीब में जाने के लिए शिव जेसा विश्वास शिव जेसी सामर्थटा शिव जेसी लगन शिव जेसी श्रद्धा और शिव जेसी भक्ती होना जरूरी है शंकर के करीब में जाने के लिए शिव जैसा अगर विश्वास नहीं है तो शिव के करीब में आप नहीं जासे वहुची भी शंकर विश्वास और जितनी मेरी जीजियां बेठी हैं जो मेरे भाई बेठे हैं अगर एक लोटा जल चड़ा रहे हो तो यह तैयारी करकर रखना कि तुमारी परिच्छा जरूर है हारना मती यह नहीं कि एक महिना मंदिर चले गाए दो महिना मंदिर चले गाए तीन महिना मंदिर चले गाए चार महिना मंदिर चले गाए पांच महिना मंदिर चले गाए फिर मंदीर नहीं गए ना हाँ ना नहीं एक पत्र एक पत्र आजए ये विले निवासी वर्धा नाकपुर से हैं कहीं बेठे हो तो हाँ थिला सकते हैं सो अरुणा अजए ये विले निवासी वर्धा नाकपुर के निवासी हैं कहीं बेठे हैं क्या हाँ ठीक है दिख गया हाँ थिला दो बच्चे आये हैं के साथ में बच्चे लोग आए हैं के साथ में अगर आए हो तो यहां व्यास्पीट पे लिया गुर्देव मेरी बेटी की शादी को ग्यारा साल हो गए थे संतान का सुख नहीं था मेरी बेटी विदेश में आबुदाबी को जौब करती है और दमाद भी वहीं रहते हैं मेरी बेटी आपकी कथा यूटूब पर सुनती है चुट्टी के दिन श्यूम अंदिर जाकर एक लोटा जल चड़ाती है मैंने नागपूर में जब आपकी कथा हुई तो मैंने अपनी बेटी से कहा कि मैं यहां पर कथा पंडाल में बेट के सुन रही हूँ और तू आपू धावी में बेट कर उसका था खलाब लिए मेरी बेटी ने आपू धावी के ऐसा कोई हॉस्पिटिल नहीं था जिसमें जाच नहीं कराई चेक अप नहीं कराया फिर भी उसको संतान का सुख ग्यारा साल तक नहीं आए तब मेंने मेरी बेटी के लिए और मेरी बेटी ने अपने गर्ब से संतान हो उसके लिए मोबाइल पर यूटूब पर मोबाइल को रखकर आसन बिठा कर कथा कुश्रबन करा मेरी बेटी ने तो पहले कह दिया मेरे दमाद ने कह दिया मम्मी हमने इत्तिवर बड़े हास्पेटेल में दिखा लिया तो ये शुपुराण से कैसे बच्चा हो जाए शुपुराण से क्या सुनने से क्या संतान की प्रप्ति हो सकती है मैंने मेरे दमाद और बेटी से कहा एक बार विश्वास करकर तुम कथा तो सुनो अगर तुमारा विश्वास पक्का है तो ये मैं कहती हूँ कि तुम्हें संतान जरूर होगी और बाबा कभी भी जोली खाली नहीं छोड़ता मेरे बाबा ने ऐसी कृपा करी गुर्देओं मैंने नापपुर में कथा सुनी मेरी बेटी ने आबुदावी में कथा सुनी और साथ जुलाई दो हजार चोविस को मेरी बेटी को भगवान ने दो बच्चे दिये एक लड़का और एक लड़की जुड़मा हुए मैं बाबा को धन्यवाद देने के लिए यह आई हूँ मैं बाबा को क्या वर्णन करूं गुर्देओं आपकी एक लाइन बड़ी सुन्दर है उस लाइन को आप और हम सब दो राएंगे कोई जल्दी बनता है कोई देर से बनता है लेकिन शिव को जल चड़ाने वाला एक दिन सेठ जरूर शिव को जल चड़ाने वाला मैंने एपनी बेटी के दोनों बच्चों का फुटो लगाया है गुरुदेओं आप लोग भी एलेडी पर आस्था चेनल पर वो दोनों बच्चों के फुटो उसकी मम्मी बच्चों को लेकर बेठी है आबुदाभी में उसका चेनल अगर विश्वास पक्का है अगर भरोसा पक्का है भरोसा निश्चित है द्रड़ी है और भरोसा यदी प्रवल है तो शिव क्यों नामी है शंकर केसे नामी है एक विश्वास अपने भीतर प्रगट करें और यहां जितनी संख्या में आप लोग कथा श्रवन करने के लिए आए हैं पंडालों में भले जगा नहीं हो आप लोग पंडाल के बाहर अपना अपना च्छाता लगा कर अपना अपना आसन विच्छा कर प थीक है दो दिन की कथा गर निकल भी घए तो कोई दिक्कत नहीं कहते हैं कि पीछे के दिनों में जब मेहमान जाते हैं तो कुछ ना कुछ बच्चों को दे कर जाते हैं तो मेरा बाबा तुम भी दे कर जरूर जाए एक विश्वास एक भरोसा एक दड़ता आपने भीतर धारण करकर कथाता रिस्पान करी और अपने जीवन को सार्थक बनाए प्रयास करो हम उस संकर की बक्ती में डूबे भरोसा आपको करना विश्वास आपको रखना दड़ता आपको रखना और बिना भरोसे के बिना विश्वास के परमात्मा कैसे मैं से मिने तेरे ही भरोसे बाबा तेरे ही भरोसे हवाब इचे उड़ते जावी बाबा बोरे के छुरी ना पटी जावी भोले मैं तेरी पत्म शंभू मैं तेरी पत्म जी जी बोल रहे हैं हमने इत्ती विदेश के डॉक्तरों को भी दिखाया परिक्षा इतनी इली बाबा ने पर संतन का सुख नहीं हुआ जब विश्वास शिव पर करा तो मेरे बाबा ने दो दो दे दी ये शिव की करता है शिव करुणा सागर है उसकी अभीरल भक्ती उसका विश्वास हमको देता है दक्षण में रहने वाला वो मुंगा भगत शिव की भक्ती में डूबा रहता है उसका एक विश्वास था शंकर को जल चड़ाय बिना पानी नहीं पीता शिव को जल चड़ाय बिना जल गरहन नहीं करता था जैसे आरजुन जैसे युदिष्ठिर आरजुन और युदिष्ठिर का भी नियम था कि संकर को जब तक जल ना चड़ जाए तब तक जल गरहन नहीं करते था आर्जुन और युदिष्ठिर तो द्वापर की बात है स्वयम हमारे सास्त्रवर्णन करते हैं मेरे राम जी महराजवी बन में जब चौधा वर्ष के लिए मेरे रागहुजी जब बन के लिए गए मेरे राम जी महराज जब तक के पिले में रेती हूँ आजये हाथ लाओ एक बार बच्चे आए साथ में आजयाओ एक बिलपत ले जाना आजये गुर्देओ मुझे शादी के छे साल निकल गए संतान प्राप्ती नहीं हुई छे साल तक मैंने बहुत प्रयास करा डाक्टरों का इलाज भी करवाया और बाबा की करपा एसी हुई कि जब शिव की अराधना करना प्रारम करा तो बाबा ने मुझे संतान दी और एक नहीं आप करते हो ना बाबा जब देता है तो छपपर भाड कर देता है मेरे बाबा ने मुझे दो संतान दी छे साल के बाद मुझे जुड़वा संतान हुई एक बेटा एक बेटी प्राप्त हुआ संतान होने के छे महीने के बाद मेरे बेटे को तेज बुखार आ गया और बुखार आने के कारण बस उसको आगई फिट्स उसको जटके आना प्रारम हो गया जटके जैसे आना प्रारम हुए फिट आना प्रारम हुए उसकी वजहा से उसकी शरीर का ग्रोथ होना रुप गया डाक्टरों का इलाज करवाया तो डाक्टर करने लगी इसको फिट के कारण मिर्गी के जो दोरे आ रहे हैं फिट आ रहे हैं इसके कांड़ बसर इसका विकास नहीं होगा ये धीरे धीरे ऐसा ही डल होता चले जाए शरीर में बहुत तकलीफ होने लगी बच्चे को मेरा बेटा धीरे धीरे करते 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 पांच साल का हो गया पर वो चल नहीं पाया पांच वर्ष का बेटा जब चल नहीं सका हिल नहीं सका क्योंकि उसको सरीर में कोई ऐसी बिमारी लग गई जिसके कानवज वो चलना फिरना बन पाई उसका चल नहीं पाई छे महिने में उतको फिटाना चालू हुए और मेरा बेटा पास साल का होने पर भी चल नहीं पाया तो मैं बड़ी चिंता में पढ़ गई मेरी बेटी और मेरा बेटे में अंतर बेटी तो चलती पर बेटा नहीं चलता पास साल तक बड़े से बड़े शहर के एक एक डॉक्टर के पास मैंने इलाज करवाया पर कोई जवाब नहीं था फिजो थेरीपी करवाई कई तरह का उपचार करवाया शरीर में कोई बदलाव नहीं आया तब बाबा के भरोसे पर मुझे संतान हुई तो मैंने बाबा पर ही छोड़ दिया और मेरी जेठानी के कहने पर मिन्हें शंकर भगवान का जल लाकर अपने बेटे के शरीर को लगाना प्रारम कर उसको जब शरीर को पूष्टि उसको इससनान कराती तो सबसे पहले शंकर को चड़े उए जल को उसको पिला देती और उसके शरीर पर लगा द प्रचुपतिनात का बरत की किया और पशुपतिनात का ज्यसे तीसरा संमर हुआ मेरा बेटा चलना प्रारंब हुआ और में बाबा को यहाँ नमन करने के लिए आयना आओ अब मेरा बेटा खुड चलता है और बाबा को जल भी चड़ाता है जिसके मैं फोटो भी लगा रही है शिवतत्व है आप लोग एलेडी पर फोटो देख सकते हैं आस्ता चेनल पर भी उस फोटो को निहार सकते हैं शिवतत्व की प्राप्ता है एक विश्वास एक भरोसा एक दड़ता जब हमारे भीतर प्रकट होती है हम जिस भरोसे के साथ शंकर को जल चड़ाते हैं जिस भरोसे के साथ शिव की अनादना करते हैं शिव हमें उस भाव से स्विकार करने है आप इतनी संख्या में आयो लाखो की संख्या है आपके बेठे हो जहां तुमारी मर्जी पढ़ गई आप महां बेड़ गए चाता लगा लिए बेट करका था करिस्पान कर रहा है तो अब उस माने लिखा कि मेरा बेटा पास साल का होने के बाद भी पास साल जैसा दिखता नहीं था क्योंकि उसका शरीर डल होते जा रहा है जिसको छे महिने में फिटाना चलू हो जाए और रेगूलर पास साल तक फिटाते रहे और थोड़ी थोड़ी देर में दो दिन में पास दिन में आठ दिन में तीन दिन में फिटा रहे हो बच्चा ड़ल होते गया होते गया पास साल का होने के बाद भी पास साल जैसा नहीं द बहुत विश्वास के साथ में कथा को अगर सुनते हैं यह वह बेहन ने लिखा नाधपुर वाली ने वर्धा वाली ने कि हमने तो टेवी के सामने मेरी बेटी ने केबल मोबाइल रखा आसन लगाया आबुधाबी में उसका पती उससे कह रहा है कि ऐसा होता है क्या